Hello friends, welcome back to our YouTube channel. दोस्तों बात करेंगे शिबा इनु कॉइन से जुड़ी आज की कुछ बड़ी और लेटेस्ट अपडेट्स की, और उसके साथ ही बर्निंग से जुड़ी एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है जो बर्न पोर्टल से जुड़ी है, जहां पर हर किसी को इंतजार है कि शिबा का जो सप्लाई है उसे रिड्यूस किया जाए और यहां पर सप्लाई को ट्रिलियंस में बर्न किया जाए ताकि आने वाले टाइम में शिबा का जो प्राइस है वो बढ़ता हुआ नजर आए। मतलब कई सारे ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जो शिबा में इस वजह से एंट्री नहीं लेते हैं क्योंकि इसका सप्लाई काफी ज्यादा है। अभी के समय की अगर हम बात करें ऑलमोस्ट 549 ट्रिलियन सप्लाई है और यहां पर इस वजह से काफी सारे इन्वेस्टर्स को यह लगता है कि इस सप्लाई के साथ शिबा का जो प्राइस है कभी भी एक रुपए तक नहीं पहुंच सकता, पिचहत्तर पैसे तक नहीं पहुंच सकता, यहां तक कि दस पैसे तक नहीं पहुंच सकता। लेकिन एक काफी बड़ी अपडेट है जो बर्न पोर्टल से जुड़ी है, जिस हिसाब से यहां पर बर्न पोर्टल आने वाला है और जिस प्रकार की प्लानिंग यहां पर देखने को मिल रही है, अगर ये प्लानिंग यहां पर एग्जीक्यूट होती है तो हमें ट्रिलियंस में शिबा इनु कॉइन बर्न होते हुए नजर आएंगे। मतलब यहां पर पर ईयर एक काफी बड़ी क्वांटिटी में जो सप्लाई है उसे लगातार रिड्यूस किया जा सकता है। Shiba Inu burn portal to remove 111 trillion coins out of circulation each year, जहां पर हर साल अगर इस प्लानिंग के हिसाब से बर्निंग हुई तो आप देख सकते हैं 111 ट्रिलियन शिबा इनु कॉइन को हर साल यहां पर बर्न किया जाएगा। मतलब अगर हम सप्लाई की बात करें 549 ट्रिलियन तो इसका 20% हिस्सा यहां पर पर ईयर बर्न किया जा सकता है अगर इस प्रकार से यहां पर बर्निंग हुई। बर्न पोर्टल की अगर हम बात करें, एक काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक, एक काफी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट जिसके बारे में यहां पर कम्युनिटी लगातार कोशिश कर रही है कि जल्द से जल्द लॉन्च हो। यहां पर कुछ महीनों पहले इसके बारे में अपडेट्स इनकी टीम के द्वारा, इनकी डेवलपमेंट टीम के द्वारा प्रोवाइड की गई थी और इन्होंने कहा था कि मैसिवली बर्न यहां पर होगा शिबा इनु टोकन एक काफी बड़ी क्वांटिटी में। और यहां पर अगर हम बर्न पोर्टल की बात करें तो वो यहां पर शिबेरियम और शिबा स्वैप 2.0 नेटवर्क के साथ आता हुआ नजर आ सकता है। मतलब इस नेटवर्क पर यहां पर ये वर्क कर सकता है। There are no details outline by the team as to how many burns might take place each month. अभी अगर हम देखें यहां पर ये डिटेल्स शेयर नहीं की गई है कि हर मंथ कितना बर्न किया जाएगा, लेकिन शिबा इनु की टीम का एक हिस्सा है क्वीनी, इनके द्वारा यहां पर ये डिटेल शेयर की गई है। जो यहां पर शीप डिस्कॉर्ड की मेंबर है उन्होंने यहां पर एक डेटा शेयर किया हुआ है। उनके हिसाब से अगर आप देखें इस प्लानिंग पर अगर वर्क होता है तो 111 ट्रिलियन शिबा इनु टोकन को हर ईयर यहां पर बर्न किया जाएगा, जो ऑलमोस्ट 20% हो रहे हैं अभी अगर हम देखें टोटल सर्कुलेटिंग सप्लाई के। और इन्होंने यहां पर ट्विटर पर शेयर किया हुआ है, if 1% transaction fees for SHIB burns is implemented in Shibarium and Shiba Swap 2.0, they could collectively burn trillions of token per year. जहां पर इनका मानना है कि अगर 1% ट्रांजैक्शन फीस को यहां पर बर्न किया जाता है जो शिबेरियम और शिबा स्वैप 2.0 से जुड़ी होगी, तो यहां पर एक काफी बड़ी quantity almost 111 trillion Shiba Inu coin को बर्न किया जा सकता है। अगर हम मंथली बात करें तो 3.7 ट्रिलियन शिबा इनु कॉइन बर्न होंगे। ट्रेडिंग वॉल्यूम के हिसाब से आप देख सकते हैं 10 बिलियन डॉलर, तो एक काफी बड़ी क्वांटिटी यहां पर बर्न हो सकती है अगर सेम रेट मतलब 1% फीस जो है वो शिबा स्वैप 2.0 ओ उसके साथ ही शिबेरियम के साथ यहाँ पर बर्न होते हुए नजर आए। तो काफी बड़ी अपडेट है। अगर इस प्रकार के डेटा के हिसाब से यहाँ पर बर्निंग होगी, वैसे अभी अगर हम देखें शिब ने ऑफिशियली कोई अनाउंसमेंट नहीं की है कि बर्निंग कितने अमाउंट में होगी, हर मंथ कितनी होगी, लेकिन अभी की अगर हम बात करें 2021 में काफी बड़े अमाउंट में विटालिक ब्यूटेरिन ने बर्न किया था। उसके बाद अगर आप देखें 2022 में भी बर्निंग लगातार जारी है, लेकिन यहाँ पर सप्लाई ट्रिलियंस में और आप अगर देखें तो बिलियंस में यहाँ पर शिबा को बर्न जरूर किया जा रहा है कम्युनिटी के द्वारा, लेकिन टीम यहाँ पर बर्न करेगी तो एक काफी बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि शिबा इनु के जो मेंबर है या डेवलपर है उनके पास यहाँ पर शिबा का सप्लाई है, उन्होंने यहाँ पर शिबा को रखा हुआ है, तो उन्होंने पहले ही ये क्लियर कर दिया है कि शिबा को उन्होंने नहीं रखा हुआ है। मतलब रयोशी जो शिबा इनु के डेवलपर है उन्होंने ये क्लियर कर दिया है कि उनके पास शिबा इनु कॉइन नहीं है और इसी वजह से वो बर्न भी नहीं कर सकते। बर्निंग का काम जो है वो आप देखेंगे टीम के द्वारा किया जाएगा, जो ट्रांजेक्शन फीस के थ्रू यहाँ पर अमाउंट बनेगा उसके थ्रू यहाँ पर शिबा को बर्न किया जाएगा, बर्न पोर्टल के थ्रू, जो यहाँ पर आने वाले टाइम में आपको एड होता हुआ नजर आएगा। और अब काफी सारे सवाल है जो यहाँ पर इन्वेस्टर्स के मन में घूम रहे होंगे एक रुपए को लेकर, दस पैसे को लेकर, क्योंकि काफी टाइम हो चुका है शिबा का जो प्राइस है वो आप देख रहे हैं जीरो पॉइंट ट्रिपल जीरो की सीरीज में घूम रहा था, उसके बाद यहाँ पर डेवलपमेंट देखने को मिला, प्राइस बढ़ा और ऑलमोस्ट यहाँ पर जीरो पॉइंट डबल जीरो की सीरीज में आ चुका है और टू की सीरीज में घूम रहा है लास्ट तीन से चार महीनों से। यहाँ पर अगर इस प्रकार का डेवलपमेंट देखने को मिलता है, इस प्रकार की बर्निंग देखने को मिलती है, तो सप्लाई लगातार आप देखेंगे रिड्यूस होता हुआ नजर आएगा और कहीं ना कहीं इसकी जो डिमांड है वो बढ़ेगी। जिस प्रकार से आपने देखा था अक्टूबर का जो मंथ था उसमें लगभग यहाँ पर 800 परसेंट से ज्यादा पंप शिबा के प्राइस में देखने को मिला था, क्योंकि वहां पर एक फोमो क्रिएट हो गया था, फियर ऑफ मिसिंग आउट। मतलब काफी सारे लोग ये सोच रहे थे कहीं हम इस कॉइन को मिस ना कर दे, ये आने वाले टाइम में एक अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल कर दे सकता है। काफी सारे लोगों ने उसमें एंट्री ली, लेकिन अभी के समय की अगर हम बात करें काफी सारे लोग यहाँ पर इसे छोड़ते हुए भी नजर आ रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि इसका प्राइस आने वाले टाइम में नहीं बढ़ेगा। जिस प्रकार से फोमो क्रिएट हुआ था उसी प्रकार से आने वाले टाइम में आप देखेंगे जो डेवलपमेंट्स हो रही है उसका सीधा सा इंपैक्ट इसके प्राइस पर पड़ेगा। यहां पर जो इसका प्राइस है वो अगर थोड़ा बढ़ता है, मतलब 20 टू 30 परसेंट की रैली आपको देखने को मिलेगी, तो फिर काफी सारे ऐसे इन्वेस्टर्स है जो यहां पर फिर से एंट्री लेते हुए नजर आ सकते हैं। लॉन्ग टर्म के बेसिस पर अगर हम देखें कब तक शिबा का प्राइस जो है वो 10 पैसे तक जा सकता है। सप्लाई अगर रिड्यूस होता है तो आने वाले एक से दो सालों में जो प्राइस है वो अच्छा खासा बढ़ सकता है। उम्मीद है कि इस साल यहाँ पर एक जीरो जो है वो किल होता हुआ नजर आए, मतलब जीरो पॉइंट डबल जीरो की सीरीज में अभी आपको देखने को मिल रहा है एक जीरो यहाँ पर किल हो सकता है, लेकिन उसके लिए भी यहाँ पर जो शिबेरियम है उसका आना काफी ज्यादा जरूरी है। मतलब शिबेरियम यहाँ पर एक काफी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट शिबा इनु के इकोसिस्टम में जो यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर यहाँ पर वो आता है तो गैस फीस भी कम होगी, यूजर्स को यहाँ पर गैस फीस कम लगेगी और उसका कहीं ना कहीं इंपैक्ट पड़ेगा। और काफी सारे इन्वेस्टर्स है जिनको इंतजार है शिबेरियम आए, जिससे शिबा का प्राइस भी बढ़ता हुआ नजर आए। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इसे होल्ड करके रख रहे हैं तो ऑलमोस्ट एक से दो सालों में इसका जो प्राइस है वो इस प्राइस से, मतलब अभी जो प्राइस चल रहा है उसमें से एक जीरो को किल कर सकता है। एक जीरो को एक साल में, मतलब हम दिसंबर एंड की बात करें तो उम्मीद है कि इसका जो प्राइस है वो zero point double zero seven की सीरीज में जाता हुआ नजर आ सकता है। शिबेरियम का कहीं ना कहीं इंपैक्ट पड़े और अगर हम इस साल की बात करें, पिछले साल काफ़ी अच्छा था क्रिप्टो इंडस्ट्री के लिए। बीटीसी ने अपने ऑल टाइम हाई को छुआ, काफ़ी सारे ऑल कॉइन्स ने अपने नए ऑल टाइम हाई क्रिएट किए। लेकिन 2022 की अगर हम बात करें, ये साल इतना अच्छा अभी तक नहीं जा रहा है और अगर इसी प्रकार का फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगा तो जो बीटीसी है वो कोशिश करेगा ऑल टाइम हाई तक जाने की। अगर वो करता है क्रॉस इसे तो आप देखेंगे शिबा भी हमें zero point double zero seven के अराउंड जाता हुआ नजर आएगा। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर 10 पैसे की या फिर एक रुपए की, तो उसके लिए हमें लगभग यहाँ पर दो से तीन सालों तक वेट करना पड़ेगा। सप्लाई के साथ, इस सप्लाई के साथ शिबा का जो प्राइस है वो एक रुपए तक जाना काफी ज्यादा मुश्किल है। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि इस सप्लाई के साथ प्राइस पहुंच जाएगा तो बिल्कुल भी नहीं पहुंचेगा, उसके लिए बहुत ही ज्यादा दिक्कत होगी। तो सप्लाई रिड्यूस होगा तो कहीं ना कहीं इसका प्राइस हमें बढ़ता हुआ नजर आएगा। और अगर हम बर्निंग की बात करें, लास्ट 24 आवर्स में आप देख सकते हैं तीन ट्रांजेक्शन के थ्रू ऑलमोस्ट 9.8 मिलियन शिबा इनु टोकन को बर्न किया गया। मतलब बर्निंग तो लगातार जारी है, पर डे यहाँ पर बर्निंग हो रही है। अगर आप दूसरे कॉइन्स को देखें तो वहां पर बर्निंग इतनी ज्यादा नहीं हो रही है जितनी शिबा में हो रही है, लेकिन यहाँ पर जो सप्लाई है वो ट्रिलियंस में और मिलियन में बर्निंग होगी तो उसका इतना ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर एक और अपडेट की, शिब ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ये अपडेट शेयर की है, early access land bid event starting soon, जहां पर जो लैंड बीड इवेंट है वो बहुत जल्द यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है। इससे पहले यहाँ पर इन्होंने जो लॉकिंग फीचर है उसे शेयर किया था और यहाँ पर फिर से उन्होंने यही कहा हुआ है कि क्या आपने अभी तक अपने लीश या शिबोशिश को लॉक किया है या नहीं किया है, क्योंकि यहाँ पर जो लैंड बीट इवेंट है, जो सेलिंग इवेंट है, वो बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है। Lending this weekend, keep an eye on Shib dot I O. यहाँ पर इन्होंने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट जो शेयर की है शिब डॉट आई ओ, उस पर जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। वहां पर आपको सारी डिटेल इस इवेंट से जुड़ी हुई मिल जाएगी, जहां पर अगर आपने अभी तक लीश और शिबोशिश को लॉक नहीं किया है तो उसे आप जल्द से जल्द लॉक करें ताकि यहां पर जो इवेंट हो रहा है उसमें आप पार्टिसिपेट करें। ये इवेंट की अगर हम बात करें इस वीक के एंड तक या फिर नेक्स्ट वीक में ये होता हुआ नजर आ सकता है, जिस प्रकार से यहाँ पर अपडेट प्रोवाइड की जा रही है। तो दोस्तों और कोई भी अपडेट पाने के लिए चैनल से जुड़ जाएं, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें, वहां पर भी आपको क्रिप्टो से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले प्राप्त होगी। अब हम आपको मिलते हैं किसी और नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thank you.